हरे कृष्णा, राधे राधे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel happy life with Kanha ji में, जिसकी आज की वीडियो में आप हैं शिवानी के साथ। आज की इस वीडियो में हम सावन के महीने पर बात कर रहे हैं। सावन का महीना इस बार साल 2023 में दो महीनों का रहने वाला है। पूरे उनसठ दिनों का सावन का महीना रहेगा और ऐसा इसलिए क्योंकि इस बार सावन के महीने में अधिक मास पड़ रहा है। अधिक मास जिसे पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है। ऐसा संयोग लगभग 19 सालों के बाद आ रहा है। 19 सालों बाद ऐसा शुभ संयोग आ रहा है, इसीलिए सावन का महीना इस बार बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। तो इस महत्वपूर्ण महीने को लेकर लोगों के मन में बहुत सारे सवाल भी हैं, क्योंकि हर साल जब हम सावन के व्रत रखते हैं, सावन के सोमवार के व्रत रखते हैं, तब हमारे मन में कोई दुविधा, कोई प्रश्न नहीं होता। लेकिन इस बार कुछ प्रश्न हैं, क्योंकि सावन दो महीने का है, बीच में अधिक मास पड़ेगा, तो ऐसे में हम सावन के महीने के व्रत कैसे करेंगे, सावन के महीने में पड़ने वाले सोमवार के व्रत कैसे करेंगे? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो लोगों के मन में हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सभी सवालों के उत्तर जानेंगे, तो वीडियो में आप अंत तक जुड़े रहे और अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न है तब वह आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि इस बार सावन का महीना कब से कब तक रहने वाला है। सावन का महीना 4 जुलाई से शुरू होगा और 31 अगस्त तक रहेगा। लेकिन इसमें सावन का महीना कब होगा? 4 जुलाई से 17 अगस्त तक सावन के महीने का कृष्ण पक्ष रहेगा। फिर 18 जुलाई से पुरुषोत्तम मास शुरू हो जाएगा जो 16 अगस्त तक रहेगा। उसके बाद 17 अगस्त से 31 अगस्त तक फिर से सावन का महीना रहेगा जो कि शुक्ल पक्ष का होगा। तो इस तरह से पूरे दो महीने का सावन रहेगा। जब भी अधिक मास पड़ता है तब इसी तरह से होता है, पहले कृष्ण पक्ष चलता है, फिर अधिक मास चलता है और फिर शुक्ल पक्ष चलता है। तो ये तो थी बात सावन के महीने की। अब बात करते हैं sawan somvar vrat की। कुछ लोगों का प्रश्न है कि क्या आषाढ़ पूर्णिमा के दिन सोमवार है तो सावन का पहला सोमवार 3 जुलाई से माना जाएगा? तो बिल्कुल नहीं, 4 जुलाई से सावन का महीना शुरू होगा और उसके बाद आने वाले सभी सोमवार सावन के सोमवार माने जाएंगे। अधिक मास के बीच में भी जो सोमवार पड़ेंगे उन्हें भी सावन का सोमवार ही माना जाएगा। अब जो लोग मन में सोच रहे हैं कि 4 सोमवार या 5 सोमवार के व्रत करें तो उन्हें सभी सोमवार सावन के महीने में इस बार 8 सोमवार पड़ने वाले हैं, सभी 8 सोमवार के व्रत करने हैं। ऐसा नहीं कि 5 सोमवार के व्रत कर दिए और उसके बाद उद्यापन कर दिया। हर साल तो जब हम सावन के सोमवार के व्रत करते हैं तो 4 या 5 सोमवार के व्रत करते हैं और उसके बाद उद्यापन कर देते हैं। लेकिन इस बार पूरे 8 सोमवार पड़ेंगे क्योंकि 2 महीने हैं, तो आठों सोमवार पर व्रत किया जाएगा और जो आखिरी सोमवार होगा उस पर उद्यापन करेंगे।
इसी तरह से जो लोग पूरे सावन के व्रत रखते हैं वो भी पूरे उनसठ दिन का व्रत करेंगे। चार जुलाई से व्रत शुरू करेंगे और इकतीस अगस्त तक करेंगे। ऐसा नहीं कि आपने चार जुलाई से व्रत शुरू किया, उसके बाद सत्रह जुलाई तक किया और फिर सत्रह अगस्त से इकतीस अगस्त तक करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बीच में जो अधिक मास पड़ेगा उसमें भी आपको व्रत करना है। पूरे चार जुलाई से व्रत शुरू करके इकतीस अगस्त तक का आपको व्रत करना है। व्रत की विधि आप जैसे हर साल करते हैं, अगर आप हर साल व्रत करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग ले सकते हैं। कुछ लोग केवल मीठा खाने के व्रत करते हैं, कुछ लोग एक समय भोजन के व्रत करते हैं, कुछ लोग तारा भोजन के व्रत करते हैं, या कुछ लोग कुछ पर्टिकुलर चीज़ें छोड़ देते हैं, जैसे हरी चीज़ें खाना छोड़ देते हैं, दाल खाना छोड़ देते हैं। जैसे भी आप अपनी श्रद्धा के अनुसार व्रत करते हैं उसी तरह से आपको पूरे दो महीने का व्रत करना है। एक और बात, एक प्रश्न और है कि क्या हम सावन के सोमवार में पशुपतिनाथ व्रत शुरू कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं। पशुपतिनाथ व्रत भगवान शिव का एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्रत माना जाता है। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए जो व्रत किए जाते हैं उसमें से पशुपतिनाथ एक महत्वपूर्ण व्रत है। ऐसी मान्यता है कि जो कोई भी जिस मनोकामना के साथ इस व्रत को करता है वह मनोकामना उसकी जरूर पूरी हो जाती है। तो आप सावन के सोमवार पर इस व्रत को शुरू कर सकते हैं। वैसे भी पशुपतिनाथ व्रत करने के लिए आपको किसी महीने को देखने की ज़रूरत नहीं होती, किसी पक्ष को देखने की ज़रूरत नहीं होती। आप शुक्ल पक्ष से, कृष्ण पक्ष से या किसी भी महीने से इस व्रत को शुरू कर सकते हैं। बस दिन सोमवार का होना चाहिए। इस व्रत को करने के लिए सोमवार का दिन होना चाहिए और उसके कुछ नियम हैं जो आपको पता होने चाहिए। वो नियम मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी पूरी विधि के साथ। पशुपतिनाथ व्रत कैसे किया जाता है, कैसे उद्यापन किया जाता है, व्रत करते समय अगर आपके पास कोई समस्या आ जाए, अगर आपके साथ कोई दिक्कत आ जाए और आपको व्रत छोड़ना पड़ जाए तब कैसे करें, सब बातें आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। तब तक जुड़े रहिए Happy Life With Kanha ji के साथ। हरे कृष्णा, राधे राधे।